तो friends, Uttar Pradesh public service commission का जो रिक्रूटमेंट है असिस्टेंट इंजीनियर वालों के लिए वो निकाल दिया गया है और यहाँ पे बहुत सारे स्ट्रीम एलिजिबल है, जैसे इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, सिविल, इलेक्ट्रॉनिक्स वाले, एग्रीकल्चर वाले और भी बहुत सारे। तो उसके लिए आपको वीडियो को पूरा देखना होगा। मैं पूरा नोटिफिकेशन क्राइटेरिया आप लोग को पढ़ के समझा दूंगा, क्योंकि नोटिफिकेशन में बहुत कुछ समझने लायक है। अगर आप प्रॉपर तरीके से समझोगे नहीं, पेपर पैटर्न को नहीं समझोगे, आप लोग को बहुत प्रॉब्लम बाद में हो सकती है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो असिस्टेंट इंजीनियर के लिए पोस्ट निकाला गया है और यहाँ पे ऑल ओवर इंडिया से सभी एलिजिबल है। ये आपका permanent job रहने वाला है, तो सैलरी भी यहाँ पे आपको बहुत अच्छी खासी मिलने वाली है। तो वीडियो में एंड तक जरूर बने रहिएगा। सारा चीज डिटेल में मैं आप लोग को पढ़ के समझा दूंगा। बहुत कुछ हिंदी भी लिखा हुआ है, वो भी मैं आप लोग को यहाँ पे ट्रांसलेट करके सारा चीज समझा दूंगा ताकि आप लोग को कोई भी दिक्कत ना हो। और Official Website पे जाके कहाँ से कैसे अप्लाई करना है वो भी मैं आप लोग को वो दिखा दूंगा कि कहाँ पे आपको सारा डिटेल्स मिल जाएगा, जिसके हेल्प से आप यहाँ पे अप्लाई कर पाओगे। तो वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कर दीजिएगा, दूसरों की हेल्प हो जाएगी। और अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो इसी तरीके के job रिक्रूटमेंट पाने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं एवरीडे इंजीनियरिंग job से रिलेटेड नोटिफिकेशन आप लोग के लिए लाता रहता हूँ। तो ये है Uttar Pradesh public service commission का Official Website, इसको आप खोल लीजिएगा। वैसे मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऑफिशियल लिंक प्रोवाइड कर दिया है, ठीक है। जैसे ही आप इस Official Website पे आते हो, आपको यहाँ पे लेफ्ट बॉटम में यहाँ पे देखिएगा ऑल नोटिफिकेशन एंड एडवर्टाइजमेंट लिखा हुआ है, इसी पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने ये पेज खुल जाएगा। यहाँ पे देखिए ये ऊपर वाला आप देख लो, यहाँ पे advertisement number A five E one two thousand twenty one, ठीक है, जिसकी यहाँ पे लास्ट डेट रखी गई है थर्टीन सितंबर 2021। यहाँ पे देख लीजिए व्यू एडवर्टाइजमेंट लिखा हुआ है, इसी पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। इस पे आप क्लिक करते हो तो आपके सामने Official Notification वाला जो पेज है वो यहाँ पे खुल के सामने आ जाएगा। वैसे आप यहाँ पे देख सकते हो कुछ सैंपल्स कॉपीज है आपके हेल्प के लिए। यहाँ पे रजिस्ट्रेशन आपको कैसे करना है, साथ में आप एप्लीकेशन फॉर्म जो है उसको कैसे भरना है, साथ में यहाँ पे पूरा कंप्लीट प्रोसेस का एक सैंपल यहाँ पे आपको मिल जाएगा। तो ये सारा अगर आप क्लिक करके देखोगे, जैसे मैं सैंपल कॉपी ऑफ रजिस्ट्रेशन को एक बार मैं खोल के आपको दिखा दूं तो यहाँ देखिए पूरा स्टेप बाय स्टेप सारा चीज यहाँ पे करके आप लोग को यहाँ पे सारा चीज शो कर दिया गया है। आप लोग कोई भी दिक्कत नहीं होगी अगर आप इसको अच्छे से फॉलो करोगे तो। उसी तरीके से यहाँ डिटेल एडवर्टाइजमेंट का भी लिखा हुआ है। अब एडवर्टाइजमेंट की बात करें तो यहाँ पे देख लो इंग्लिश हिंदी सभी में यहाँ पे दिया हुआ है। हम लोग पीडीएफ वाला खोल लेते हैं, इंग्लिश पीडीएफ का। इस पे क्लिक करते हो तो आपके सामने ये Official Notification यहाँ पे खुल के सामने आ जाएगा। मैंने पहले से खोल के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को मार्क आउट करके रखा हुआ है। चलिए सबसे पहले हम लोग इसको समझ लेते हैं। तो Uttar Pradesh public service commission में ये Official Notification आप लोग के लिए निकल के आ रहा है। थोड़ा जूम कर लेता हूं ताकि आपको प्रॉपर सारा चीज यहाँ पे दिखेगा। इसके लिए जो लास्ट डेट रखा गया है वो है आपका थर्टीन सितंबर 2021 और ऑनलाइन पेमेंट जो करना है उसके लिए जो लास्ट डेट रखा गया है वो है आपका टेंथ सितंबर 2021। तो इंपॉर्टेंट डेट्स का यहाँ पे सारा चीज क्लियर हो गया। सबसे पहले एप्लीकेशन फीस की बात करें, यहाँ पे एप्लीकेशन फीस के बारे में ऊपर दिया गया है।
तो जो यहाँ पे अनरिजर्व यानी कि जो जनरल है और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करते हो, आप लोग को यहाँ पे टोटल एग्जाम फी टू हंड्रेड रुपीज और ऑनलाइन प्रोसेसिंग का ट्वेंटी फाइव रुपीज यानी कि टोटल टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव रुपीज यहाँ पे पे करना है। तो अब बात करें यहाँ पे एस सी एस टी वालों के लिए, तो यहाँ पे देख लीजिए एग्जामिनेशन फीस एटी रुपीज और online processing fees 25, total 105 rupees. Handicap वालों को यहाँ पे ओनली 25 रुपीज जो कि ऑनलाइन प्रोसेसिंग फ्री है वो देना पड़ेगा और एक सर्विसमैन को यहाँ पे 105 रुपीज यहाँ पे पे करना है। तो ये हो गई एप्लीकेशन की बात। अब हम लोग यहाँ पे बात करते हैं नंबर ऑफ वैकेंसीज की, ठीक है। उसके बाद हम लोग बाकी की और भी बहुत सारी चीजें हैं जिसको लेकर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि टोटल वैकेंसी यहाँ पे सबको मिलाकर यहाँ पे 271 वैकेंसी निकल के आ रही है। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो अलग अलग डिपार्टमेंट में अलग अलग स्ट्रीम के लिए वैकेंसी निकल के आ रही है। पीडब्ल्यूडी यानी कि पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट में यहाँ पे असिस्टेंट इंजीनियर सिविल वालों के लिए पोस्ट निकल के आ रही है 36। सिविल वालों के लिए सिर्फ यहीं पे खत्म नहीं होती है और भी बहुत जगह निकल के आ रही है। ऑन एन एवरेज लगभग 200 सीट सिर्फ सिविल के लिए ही यहाँ पे निकाला गया है, ठीक है। तो ये हो गई पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट के लिए। अब पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट में यहाँ पे असिस्टेंट इंजीनियर के लिए इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल वालों के लिए मिला के 28 सीट निकल के आ रही है। इसमें कुछ भी बताया नहीं गया कि किसके लिए कितना है, लेकिन टोटल दोनों मिला के यहाँ पे 28 वैकेंसी निकाली गई है। अब बात करें housing and urban planning department में, तो यहाँ पे सिविल असिस्टेंट इंजीनियर वालों के लिए 21 सीट है। नगर विकास विभाग में यहाँ पे आप देख सकते हो असिस्टेंट इंजीनियर वाटर डिपार्टमेंट के लिए 14 सीट है, जिसमें सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल तीनों ही एलिजिबल है। नगर विकास विभाग में यहाँ पे ट्रैफिक असिस्टेंट इंजीनियर में सिविल वालों के लिए 4 सीट निकल के आ रही है। एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में यहाँ पे एग्रीकल्चर वालों के लिए 4 सीट निकल के आ रही है। उसके बाद यहाँ पे आवास एवं विकास परिषद में यहाँ पे सिविल वालों के लिए 76 वैकेंसी निकल के आ रही है। उसी के साथ आप सेम डिपार्टमेंट में यहाँ पे इलेक्ट्रिकल वालों के लिए 4 सीटें हैं। उसके बाद ग्राउंड वाटर डिपार्टमेंट में आप देख सकते हो सिविल वालों के लिए 6 है और मैकेनिकल वालों के लिए 3 निकल के आ रही है, ठीक है। माइनर इरिगेशन डिपार्टमेंट में एग्रीकल्चर वालों के लिए 7 है। इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट में सिविल वालों के लिए 49 है और इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल वालों के लिए यहाँ पे 5 सीटें निकल के आ रही है। होम पुलिस डिपार्टमेंट में बात करें यहाँ पे तो चीफ फायर ऑफिसर के लिए यहाँ पे 13 वैकेंसी है, जिसमें civil, mechanical, electrical, chemical, industrial, fire, hydraulics सभी यहाँ पे एलिजिबल है। उसके बाद यहाँ पे information and public relation department में असिस्टेंट टेलीविजन इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में एक वैकेंसी है इलेक्ट्रॉनिक्स वालों के लिए। तो ये हो गई टोटल वैकेंसी की बात, ठीक है। सैलरी पैकेज आप यहाँ पे देख सकते हो, पे स्केल आपका 15,600 और ग्रेड पे आपका 5,400 रहने वाला है। तो सैलरी बहुत ही अच्छा है। इसके ऊपर पर्क्स एंड बेनिफिट्स तो आप अलग से वो सब बहुत सारे मिलते ही हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, जो आप लोग को यहाँ पे समझना है। एक चीज यहाँ पे देख लीजिए, जो भी मेल कैंडिडेट है आपकी अगर एक से ज्यादा वाइफ है तो आप यहाँ पे एलिजिबल नहीं हो। जो फीमेल कैंडिडेट है वो एक ऐसे पर्सन से शादी किए हो जिसका ऑलरेडी एक और वाइफ है तो भी आप यहाँ पे एलिजिबल नहीं हो, ये साफ साफ यहाँ पे मेंशन किया गया है, ठीक है। अब एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे देख लीजिए लगभग सब में ही यहाँ पे बैचलर डिग्री मांग लिया गया है। मैं सबको लेके यहाँ पे समझाने वाला नहीं हूँ, बहुत टाइम लग जाएगा, ठीक है। तो इन शॉर्ट मैं आपको बता देता हूं कि आप जो भी डिपार्टमेंट से बिलोंग करते हो सबके लिए आपका डिग्री, बैचलर डिग्री मांग लिया गया है।
एज लिमिट की अब हम लोग बात करते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे मिनिमम एज यहाँ पे 21 इयर्स मांगा गया है और मैक्सिमम एज यहाँ पे 40 इयर्स मांगा गया है। एज के लिए जो कट ऑफ डेट है वो है आपका फर्स्ट जुलाई 2021। अब अपर एज लिमिट की बात करें हम लोग यहाँ पे, तो पांच साल का मिल जाता है एससी वालों को, एसटी वालों को और other backward classes of UP वालों को। यानी कि यहाँ पे जो रिजर्वेशन सिस्टम मिलने वाला है वो यूपी वालों को ही मिलने वाला है, बाकी सबको यहाँ पे एज अ जनरली यहाँ पे अप्लाई करना पड़ेगा। फिफ्टीन ईयर्स मिल जाता है फिजिकली हैंडीकैप जो है। अब आप यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे सिलेबस वगैरह भी सारा दे दिया है। टोटल यहाँ पे आपका दो पेपर होने वाला है। क्या डिवीजन है मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पहले ये सिलेबस शो कर रहे हैं। यहाँ पे आपका दो पेपर होने वाला है, पेपर वन एंड पेपर टू। तो सिविल इंजीनियरिंग पेपर वन का ये सारा सिलेबस यहाँ पे आपको मिल जाएगा, सिविल इंजीनियरिंग पेपर टू का भी सारा सिलेबस यहाँ पे मिल जाएगा। इसी तरीके से आप इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल सभी का पेपर वन और पेपर टू दोनों का ही आपको पूरा फुल यहाँ पे सिलेबस जो है वो आपको मिल जाने वाला है। तो ये नोटिफिकेशन को आप लोग एक बार खुद से जरूर स्टडी कीजिएगा, ठीक है। चलिए पेपर पैटर्न के बारे में बात करें तो पेपर पैटर्न भी यहीं पे दिया हुआ है, मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे पेपर पैटर्न के बारे में ये दिया हुआ है। इसको मैं जूम कर लेता हूँ थोड़ा, हाँ आप देख लीजिए यहाँ पे। तो पेपर वन आपका टोटल यहाँ पे 375 मार्क्स का रहने वाला है। पेपर टू भी आपका यहाँ पे टोटल 375 मार्क्स का रहने वाला है और 100 मार्क्स आपका यहाँ पे इंटरव्यू लिया जाएगा। तो टोटल आपका 850 मार्क्स का ये एग्जाम आपका यहाँ पे होने वाला है, जिसमें आपका 25 क्वेश्चन आपका रहने वाला है सामान्य हिंदी से, जिसका एक एक क्वेश्चन का जो नंबर है वो थ्री नंबर रहेगा, यानी कि टोटल हो गया आपका 75। और आपके जो स्ट्रीम है जैसे इलेक्ट्रिकल, सिविल या मैकेनिकल जो भी हो, इलेक्ट्रॉनिक्स जो भी, एग्रीकल्चर, उसका आपका 100 क्वेश्चन रहेगा, सब थ्री थ्री मार्क्स के, टोटल 300 हो गया। इस तरीके से 375 हो गया। और एक एक पेपर आपका ढाई घंटे का होने वाला है, यानी कि ढाई ढाई पांच घंटे का टोटल पेपर आपका यहाँ पे होने वाला है। तो ये है पेपर पैटर्न के बारे में। अब चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ कि आपको अप्लाई कहाँ से करना है। तो इसके लिए आपको Official Website पे जाना पड़ेगा। Official Website पे आप जैसे ही आते हो, जहां से आपने ये व्यू एडवर्टाइजमेंट पे क्लिक किया था, उसी के बगल में आपको यहाँ पे अप्लाई लिंक मिल जाता है, जिसपे आप क्लिक करके अप्लाई कर सकते हो। अप्लाई करने के बाद आपके सामने ये पेज यहाँ पे खुल के आ जाएगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद ही आप वहां से लॉगिन करके अप्लाई कर पाओगे। मैंने आपको यहाँ पे बता दिया कि ये सारा प्रोसेस आपका यहाँ पे मेंशन किया गया है, तो मैंने सारा ही लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया है, वहां से जाके इसको कर सकते हो। तो आई होप वीडियो आप लोग को पसंद आई है। वीडियो को पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, इससे मोटिवेशन मिलता है मुझे, और इसको शेयर जरूर कर दीजिएगा, दूसरों की भी हेल्प हो जाएगी। और अगर आप इस चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं एवरीडे इंजीनियरिंग job से रिलेटेड प्राइवेट और गवर्नमेंट सेक्टर की नोटिफिकेशन आप लोग के लिए लाता रहता हूं, ताकि आप लोगों को कोई भी दिक्कत ना हो और आप अप्लाई कर सको प्रॉपर तरीके से। और मुझे मेरे चैनल टेलीग्राम पे आप फॉलो जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं बिजी होने के कारण इस चैनल पे पर डे एक ही वीडियो ला पाता हूं, और बाकी के जितने भी रिक्रूटमेंट रहते हैं या इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन रहते हैं या सिविल इंजीनियरिंग से रिलेटेड क्वेश्चन आंसर कुछ भी रहा, इंटरव्यू के कुछ भी, वो सारे मैं टेलीग्राम ग्रुप में आप लोग के लिए शेयर कर देता हूं। तो वहां पे आप लोग मुझसे जुड़े जरूर रहिएगा। किसी भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप जाइएगा तो आपको लिंक मिल जाएगा मेरे टेलीग्राम से आपको जुड़ने का, तो वहां पे मुझे आप फॉलो जरूर कर लीजिएगा। आज के लिए फ्रेंड्स इतना ही है। नेक्स्ट वीडियो में फिर क्वेश्चन लेके आऊंगा आप लोग के लिए। तब तक के लिए बाय, टाटा, जय हिंद।